Hello everyone, welcome to Educational Hix. So यार ये Class 8 की Geography टेक्स्ट बुक का Chapter 1 Resources है। यहाँ पे हम इस चैप्टर के शुरुआती पार्ट्स को डिस्कस करेंगे। सो ये Class 8 की Geography सीरीज का पहला वीडियो है और इसके आगे भी वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। बस मेरा आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को एकदम लास्ट तक देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आएगा तो इसको लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म Educational Hix को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को जिसका नाम है Resources. तो ये चैप्टर की स्टार्ट होती है तीन लोगों के बीच में कुछ बातचीत, बातचीत से। तो वो तीन लोग हैं मोना, राजू और इन दोनों की ग्रैंड मदर जिनको कहते हैं अम्मा। सो मोना एंड राजू ये अपनी अम्मा की मदद कर रहे थे घर को साफ करने में। वहां पे मोना कहती है कि look at all these things, clothes, utensils, food grains, combs, this bottle of honey, books, each of these has a use, said Mona. Mona कहती है कि इन सभी चीजों को देखो, जैसे कपड़े, बर्तन, फूड ग्रेन्स, कॉम्ब, हनी की बॉटल, बुक, इन सभी चीजों का क्या है, इन सभी चीजों का हम यूज करते हैं। ऐसा कौन कहता है? मोना। अम्मा कहती हैं that's why they are important. अम्मा कहती हैं कि इन सभी चीजों का हम यूज करते हैं, इस वजह से ये चीजें हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। These are resources. अम्मा आगे कहती हैं कि ये Resources हैं या संसाधन हैं। अब राजू अम्मा से क्वेश्चन पूछता है कि what is a resource. अब राजू अम्मा से ये क्वेश्चन पूछता है और जानना चाहता है कि रिसोर्स क्या है। अम्मा कहती हैं anything that can be used to satisfy a need is a resource. अम्मा कहती हैं कि ऐसा कुछ भी जिस जो हमारी जरूरत को पूरा करे वो क्या होता है, रिसोर्स। तो यहां पे जिन बातों की, जिन चीजों की बात यहां पे मोना ने की थी, चाहे वो कपड़े हों, चाहे वो बर्तन हो, चाहे वो फूड ग्रेन्स हो, चाहे वो कॉम्ब हो, कंघा हो, चाहे वो हनी की बॉटल हो या बुक हो, इन सभी चीजों का क्या है, इन सभी चीजों का हमारे लाइफ में कोई ना कोई यूज है और इस वजह से ये क्या है, ये हैं Resources. तो रिसोर्स क्या होता है, ऐसा कुछ भी जो हमारी जरूरत को पूरा कर सके वो कहलाता है resource. Anything that can be used to satisfy a need is a resource. I think आपको रिसोर्स की डेफिनेशन तो क्लियर हो गई होगी।
अब आगे अम्मा कहती हैं कि look around you and observe, you will be able to identify many types of resources. अम्मा कहती हैं कि अपने आसपास देखो, आप कई तरीके के Resources को वहां पे पाओगे। The water you drink when you are thirsty, the electricity you use in your house, the rickshaw you use to get home from school, the text book you use to study और ऑल Resources. अम्मा कहती हैं कि जो जब हमको प्यास लगती है तो हम जिस पानी को पीते हैं, जिस इलेक्ट्रिसिटी को हम अपने घर में यूज करते हैं, जिस रिक्शा का यूज करके हम अपने घर से स्कूल, अपने स्कूल से घर आते हैं, या जिस किताबों का इस्तेमाल हम करके पढ़ते हैं, ये सब क्या है? रिसोर्स। ये सब रिसोर्स क्यों हैं? क्योंकि ये सभी चीजें हमारी किसी ना किसी जरूरतों को पूरा करती हैं। Your father has prepared a tasty snack for you. The fresh vegetables he has used are also a resource. आपके पिताजी ने एक टेस्टी स्नैक आपके लिए बनाया है, उसमें जिन ताजी सब्जियों का इस्तेमाल हुआ है वो भी क्या है? रिसोर्स। तो ये कन्वर्सेशन से हमारा चैप्टर स्टार्ट होता है। इस कन्वर्सेशन को हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। अब चलते हैं आगे। So water, electricity, rickshaw, vegetable and text book have something in common. तो अभी हम लोगों ने पिछले पार्ट में देखा कि वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, रिक्शा, वेजिटेबल और टेक्स्ट बुक, ये सब क्या है? ये सब हैं रिसोर्स। रिसोर्स क्यों है? क्योंकि ये हमारी जरूरतों को पूरा करते हैं और इन सब चीजों में कोई ना कोई चीज कॉमन है। वो कॉमन चीज क्या है? They have all been used by you, so they have a utility. अब वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, रिक्शा, वेजिटेबल और टेक्स्ट बुक, इन चीजों का हम लोग क्या करते हैं? इन चीजों को हम लोग करते हैं यूज। सो इन चीजों की क्या है? यूटिलिटी। सो यूटिलिटी और usability is what makes an object और सब्सटेंस अ रिसोर्स। तो कोई ऑब्जेक्ट या कोई सब्सटेंस को रिसोर्स क्या बनाता है? उसको रिसोर्स बनाता है यूटिलिटी या यूजेबिलिटी। मतलब जिस चीज का हम लोग इस्तेमाल करते हैं वही चीज क्या बन जाती है? रिसोर्स। अगर कोई ऑब्जेक्ट है उसको हम यूज कर रहे हैं तो वो क्या बन जाएगा? वो बन जाएगा रिसोर्स। फॉर एग्जाम्पल, ये वीडियो आप एक मोबाइल फोन के थ्रू देखेंगे और मोबाइल फोन आपकी किसी जरूरत को पूरा कर रहा है, इस वजह से मोबाइल फोन क्या बन जाएगा? रिसोर्स। तो किसी भी चीज को, किसी भी ऑब्जेक्ट को या सब्सटेंस को क्या चीज रिसोर्स बनाता है? उसको रिसोर्स बनाता है यूटिलिटी या यूजेबिलिटी।
So how does something become a resource? Raju अब जानना चाहता है कि कोई चीज रिसोर्स कैसे बनती है। Amma told the children that things become resources only when they have a value. अम्मा बच्चों से कहती हैं कि चीजें Resources तभी बनती हैं जब उनकी कोई वैल्यू होती है। सो इट्स यूज और utility gives it a value. किसी भी सब्सटेंस का यूज या जो यूटिलिटी होती है वो उस सब्सटेंस को वैल्यू प्रोवाइड करती है। So all resources have some value said Amma. अम्मा क्या कहती हैं? अम्मा कहती हैं कि सभी Resources की कुछ वैल्यू होती है और यही वैल्यू क्या बनती है? ये वैल्यू किसी चीज को बना देता है रिसोर्स। तो ये पैराग्राफ भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। अब इसके आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। Value means worth. Value का मतलब क्या होता है? वैल्यू मतलब होता है किसी चीज का मूल्य या मूल्य। So some resources have economic value, some do not. कुछ Resources की इकोनॉमिक वैल्यू होती है जबकि कुछ Resources की इकोनॉमिक वैल्यू नहीं होती। For example, metals may have an economic value. Jin metals का हम यूज करते हैं जैसे एल्यूमिनियम हो गया, जैसे आयरन हो गया, इनकी इकोनॉमिक वैल्यू होती है, मतलब उनकी पैसे में एक कीमत होती है। But a beautiful landscape may not. लेकिन वहीं एक ब्यूटीफुल प्लेस कोई होती है, कोई सुंदर जगह होती है, तो उसकी इकोनॉमिक वैल्यू नहीं होती। But both are important and satisfy human needs. अब चाहे मेटल हो, चाहे एक सुंदर स्थान हो, कोई ब्यूटीफुल प्लेस हो, इन ये दोनों क्या हैं? ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं और ये दोनों ह्यूमन नीड्स की जरूरतों को पूरा करती हैं। इस वजह से दोनों क्या हैं? दोनों रिसोर्स हैं। Some resources can become economically valuable with time. अब कुछ ऐसे भी रिसोर्स होते हैं जो समय के साथ इकोनॉमिकली वैल्यूएबल हो जाते हैं, जो समय के साथ आर्थिक रूप से मूल्यवान हो जाते हैं। For example, your grandmother's home remedies have no commercial value today. उदाहरण के लिए जो हमारी ग्रैंडमदर की होम रेमेडीज होती हैं, जैसे हमको जब कभी कोई खांसी या बुखार होता है तो हम लोग के घर में जो पुराने लोग होते हैं, जो ग्रैंडमदर्स होती हैं, वो हमको कुछ तरीके बताते हैं कि अगर हम इसको कर लेंगे तो हमारा जो कोल्ड है या जो फीवर है वो खत्म हो जाएगा। सो जो ग्रैंडमदर की होम रेमेडीज होती है उनकी आज तो कोई भी कॉमर्शियल वैल्यू नहीं है, लेकिन अगर उन्हीं रेमेडीज को किसी मेडिकल फर्म द्वारा, किसी मेडिकल कंपनी द्वारा पेटेंट करा लिया जाए और फिर कल से कोई मेडिकल कंपनी उनको बेचे तो वो भी इकोनॉमिकली वैल्यूएबल हो जाते हैं। सो कहने का मतलब होता है, कहने का मतलब है कि हो सकता है कि कुछ ऐसे रिसोर्स हों जो आज हमारे लिए इकोनॉमिकली वैल्यूएबल नहीं है, लेकिन हो सकता है कि कल वो हमारे लिए इकोनॉमिकली वैल्यूएबल हो जाएं। सो ये यहां तक हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग देखेंगे कि किसी भी चीज को रिसोर्स क्या बनाता है, क्या चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं किसी भी सब्सटेंस को रिसोर्स में कन्वर्ट करने के लिए। अब आगे बढ़ने से पहले हम आपको कुछ क्वेश्चंस देंगे, उन क्वेश्चंस का आंसर आप कमेंट सेक्शन के थ्रू बताइएगा। सो पहला क्वेश्चन है कि आपको ऐसे 5 रिसोर्स के नेम्स बताने हैं जो आप डेली अपने घर में यूज करते हैं। और दूसरा क्वेश्चन है कि आप रिसोर्स की डिफिनीशन कमेंट सेक्शन के थ्रू हमें बताइए। So time and technology are two important factors that can change substances into resources. अब यहां पे हमको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात पता चलती है कि टाइम और टेक्नोलॉजी ये दो इंपॉर्टेंट फैक्टर होते हैं जो किसी सब्सटेंस को रिसोर्स में कन्वर्ट करते हैं। इसको याद रखिएगा कि दो इंपॉर्टेंट फैक्टर जो किसी सब्सटेंस को रिसोर्स में कन्वर्ट करते हैं वो होते हैं टाइम और technology. Both are related to the needs of the people. अब ये टाइम और टेक्नोलॉजी ये दोनों चीज किससे रिलेटेड हैं? ये लोगों की जरूरतों से रिलेटेड हैं। People themselves are the most important resource. अब एक बात आप जान के आश्चर्यचकित होंगे कि जो लोग होते हैं वो खुद एक बहुत इंपॉर्टेंट रिसोर्स हैं। सवाल उठता है क्यों? Because it is their ideas, knowledge, inventions and discoveries that led to the creation of more resources. ये लोगों के आइडियाज होते हैं, नॉलेज होते हैं, इन्वेंशंस और डिस्कवरीज होती हैं जिसकी वजह से हम कई सारे Resources को बनाते हैं। ईच डिस्कवरी और invention leads to many others. अब एक बार किसी चीज की डिस्कवरी हो जाती है, किसी चीज की खोज हो जाती है या किसी चीज का आविष्कार हो जाता है, तो उससे हम कई और चीजों की डिस्कवरी या इन्वेंशन करते हैं। For example, the discovery of fire led to the practice of cooking and other processes, while the invention of the wheel ultimately resulted in development of newer modes of transport. उदाहरण के लिए जैसे आग की खोज हुई, तो जब हमने आग को डिस्कवर किया तो उसके बाद क्या हुआ कि पहले हम खाने को बिना पकाए खाते थे, लेकिन आग की डिस्कवरी के बाद एक डिस्कवरी और होती है। वो डिस्कवरी क्या थी कि लोग अब खाने को पका के खाना शुरू करते हैं, उससे खाना और टेस्टी हो जाता है। सो खाने को पका के कब स्टार्ट खाना लोगों ने शुरू किया? इसको स्टार्ट लोगों ने तब किया जब आग की डिस्कवरी हो गई। तो पहले आग की खोज हुई, आग की खोज होने के बाद खाने को पका के खाने की, खाना को पहले पकाया जाता है, उसको उसके बाद खाया जाता है, इस चीज की डिस्कवरी भी हुई। तो एक डिस्कवरी होगी तो और सारी डिस्कवरीज होती है। इसी तरीके से जब चक्के का आविष्कार हुआ तो इसकी वजह से ट्रांसपोर्ट के नए-नए मोड्स निकल के आए। जैसे चक्का आया तो पहले तांगा बना, तांगा से बैलगाड़ी बनी, बैलगाड़ी से रिक्शा बना, ट्रक बना, बस बनी, रेल बनी। तो चक्के का आविष्कार हुआ, चक्के की खोज हुई, व्हील का खोज हुआ, उससे मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के नए-नए तरीकों को खोजा गया। इसी तरीके से the technology to create hydro electricity has turned energy in fast flowing water into an important resource. पहले हम पानी का यूज करके इलेक्ट्रिसिटी को कैसे जनरेट करते हैं, इस चीज की नॉलेज हमारे पास नहीं थी। लेकिन जब हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी मतलब पानी का इस्तेमाल करके हम इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने की जब हमको टेक्नोलॉजी मिल गई, तो इससे क्या हुआ कि जो बहुत तेजी से पानी फ्लो करता है, जो मूव करता है, अब वो भी हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट रिसोर्स बन गया, क्योंकि अब हम पानी का यूज करके इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर रहे हैं। सो फ्रेंड्स, यहां पे हम लोगों ने Resources के बारे में डिस्कस किया, वहां पे देखा कि रिसोर्स वो होता है जो हमारी जरूरतों को पूरा करे। Resources की वैल्यू होती है, उसको वैल्यू क्यों क्या प्रोवाइड करता है, उसको यूटिलिटी या यूजेबिलिटी वैल्यू प्रोवाइड करता है। टाइम एंड टेक्नोलॉजी ये ऐसा दो इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है जो किसी सब्सटेंस को रिसोर्स में कन्वर्ट करता है। और यहां पे लोग जो होते हैं ये खुद में सबसे इंपॉर्टेंट रिसोर्स होते हैं, क्योंकि किसी भी चीज को रिसोर्स में कन्वर्ट करते हैं ह्यूमन बींग्स। ह्यूमन बींग्स क्यों करते हैं? क्योंकि उनके पास आइडियाज है, नॉलेज है, वो इन्वेंट करते हैं, वो चीज नई नई चीजों को डिस्कवर करते हैं। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो हमारा यहीं खत्म हो रहा है। इसके बाद हम types of resources के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और हमारे इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म Educational Hix को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जल्द ही मिलेंगे इसके एक नए पार्ट के साथ, जहां पे हम types of resources के बारे में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए फ्रेंड्स, बाय बाय।